तो देखिए आज मैं आपके लिए कुछ वन वर्ड के क्यूशन लेकर आया हूँ जो आपके अपकमिंग एक्जाम है जून मन्त में चाहिए वो SSC CSL हो, चाहिए वो SSC CPO हो, चाहिए वो SSC सेलेक्शन पोस्ट हो ठीक है, SSC junior engineer के एक्जाम हो, वहाँ पर इससे लिटर क्यूशन आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे तो मैं कुछ most important क्यूशन लेकर आया हूँ, जो अक्सपेक्टेड हैं, जो upcoming in exams में आ सकते हैं तो जो लिए स्टार्ट करते हैं, पहला जो हमारा क्यूशन है, वो है जानवरों का, जो क्या है, अपने सरीर से टैरते हैं, तो उसको क्या बोलेंगे, उसके लिए क्या one word होगा तो देखें, इसका answer draw हो जाएगा, ठीक है, तो इसका answer क्या होगा, इसका answer D option हो जाएगा चलिए अगला क्यूशन देखते हैं अगला हमारा क्यूशन है, एक group of three novels, यानि तीन novels का एक सम्मू है, या तीन plays का एक सम्मू है, प्लेमिस नाटक का सम्मू है इस complete unity self, जो अपने आप में सम्मून हो, अपने आप में पून हो, ठीक है, यानि basically कहने का मतलब है कि तीन novels या नाटक का जो group होगा, उसकों क्या बोलेंगे, तो उसकों tryology बोलेंगे, क्या बोलेंगे, tryology तो इसका answer क्या हो जाएगा, इसका answer D हो जाएगा, tryology तो चलिए अगला question देखते हैं friends, अगला हमारा question है, a self-governing country और region, ठीक है, a self-governing country और region को हम क्या बोलेंगे, उसके लिए हम क्या one word use करेंगे, यानि देखिए, एक ऐसा देश या एक ऐसा चेत्र, जहाँ पर उसकी खुद की government हो, खुद का सासन हो, तो उसको हम बोलेंगे autonomy, ठीक है, autonomy, यानि सवायता बोलते हैं, इसको जिसका अपना स्वासन होता है, ठीक है, उसके अपने rules होते हैं, उसको क्या बोलेंगे, autonomy, तो इसका answer क्या हो जाएगा, B option, इसका answer हो जाएगा, तो इसका answer क्या हो जाएगा, B option हो जाएगा, तो चलिए friends, अगला question हम देखते ह तो देखिए अगला question है a place where coins, medals और tokens are made यानि a place where coins, medals और tokens are made यानि एक ऐसा स्थान जहां पर क्या होते हैं सिख्य मनते हैं, medals बनते हैं ठीक है, tokens मनते हैं उसको हम क्या बोलेंगे, उसके लिए क्या one word का यूज़ करेंगे तो देखिए, उसको हम बोलेंगे तो उसके लिए जो one word होगा, वो होगा mint, ठीक है, इसका answer क्या हो जाएगा c option इसका answer हो जाएगा यानि mint, mint यानि टकसाल है टकसाल बोलते है mint को यानि टकसाल के अंदर क्या होता है, mint के अंदर क्या होता है coins, medals और tokens का क्या हम बनते हैं, वहाँ पर तो चलिए, friends, अगला question देखते हैं तो देखिए, अगला हमारा question है a person who is trained to travel in a spacecraft यानि एक person है एक व्यक्ति है, जो trained होता है, आकास में यां tricks में यात्रा करने के लिए वो कौन होता है, ठीक है तो इसका जो answer होगा, वो astronaut हो जाएगा यानि, astronaut means कहता है, अंत्रिक्स यात्री यानि, जो अंत्रिक्स यात्री होते है जो अंत्रिक्स में जाते है वो trained traveler होते है यानि, trained अंत्रिक्स यात्री होते है जो अकास में, अंत्रिक्स यान में जाने का काम करते हैं त्रिक्स में और वहाँ पर वो क्या करते हैं खोज करते हैं जैसे मंगल ग्रह पर हमने देखा है कि लोग जाते हैं पीपूल जाते हैं तो वो क्या होते हैं एस्ट्रोनॉट होते हैं ठीक है और एस्ट्रोनॉमर एस्ट्रोनॉमर क्या होता है विज्ञानि drinks, one who does not take any alcoholic drinks यानि देखिए ऐसा व्यक्ति जो किसी परकार के alcoholic drink को नहीं लेता हो किसी भी परकार के alcoholic drink का 7 नहीं करता हो, ठीक है वो इन सबसे दूर रहता हो, ऐसा व्यक्ति को हम क्या बोलेंगे, तो ऐसा व्यक्ति को हम बोलेंगे Tito Taylor Tito Taylor means होता है ऐसा व्यक्ति जो alcoholic drink का 7 नहीं करता है मादक पदार्तों का 7 नहीं करता है तो इसका answer A option हो जाएगा तो चलिए friends अगला क्यूशन देखते हैं, अगला क्यूशन है देखिए A large building with an extensive floor area typically for housing aircraft, यहनि ऐसी building है, जहापर हम क्या करते हैं, वायू यान को रखते हैं, ठीक है, उसको हम क्या बोल देएं उसके लिए हम क्या one word का यूश करेंगे तो देखिए, उसके लिए हम hunger word का यूश करेंगे यानि hunger एक ऐसा ऐसी building होती है, जहाँ पर क्या होता है spacecraft को वहाँ पर रखा जाता है देखिए, a person will listen to someone's private conversation without them knowing यानि एक ऐसा व्यक्ति जो दूसरों की वर्तालाब को छुपकर सुनता है उनकी बिना जानकरी के, ठीक है तो उस व्यक्ति के लिए हम क्या one word का यूश करेंगे, उसको किसके लिए क्या one word का हम यूश करेंगे, तो देखिए इवेस ड्रोपर हम बोलेंगे, इवेस ड्रोपर मीस होता है किसी की बात को चुपचाप सुनना बिना उसकी जानकरी के, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए ओप्सन इसका आंसर हो जाएगा, तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्यूशन देखते हैं अगला सो हमारा क्यूशन है वो है ए लार्ज बैड्रूम फोर ए नंबर ओफ पीपल इन ए स्कूल और इंस्ट्यूटेशन यानि स्कूल और इंस्ट्यूटेशन में देखिए हम देखते हैं कि बहुत बड़ा कमरा होता है, ठीक है जहाँ पर काफी बैड लगे होते हैं वहाँ पर काफी स्ट्यूटेशन वहाँ पर रहते हैं 25-30 स्ट्यूटेशन उस रूम के अंदर रहते हैं तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम डोर मेटरी बोलेंगे ठीक है तो इस कांस्वर क्या हो जाएगा इस कांस्वर D option हो जाएगा